हेलो फ्रेंड्स, आज मैं rawa dosa लेकर आई हूँ। rawa dosa की खास बात यह है कि इसको बनाने के लिए हमें पहले से कुछ भी प्लान करने की ज़रूरत नहीं है। हम इंस्टेंटली इसको बनाकर तैयार कर सकते हैं। और ये dosa आप चटनी के साथ भी खा सकते हैं, आपको सांभर की ज़रूरत हो ऐसा ज़रूरी नहीं। तो आइए ऐसा rawa dosa बनाना हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पे इसको बनाने के लिए मैंने एक कप सूजी ली है और ये एक कप चावल का आटा लिया है। इसको मैंने एक मिक्सिंग बाउल में निकाल लिया है। इसके बाद इसमें मैंने एक स्पून मैदा डाल दी है और इन तीनों चीज़ों को मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। इसके बाद ये मैं बारीक कट की हुई हरी मिर्च डाल रही हूँ और थोड़ी सी धनिया पत्ती इसमें मैंने धोकर साफ़ करके रखी थी वो डाल दी और एक इंच अदरक कद्दूकस की हुई मैंने इसमें डाल दी। ये मैंने काली मिर्च पाउडर यानी कि दरदरी कुटी हुई काली मिर्च ली है वो डाल दिया। स्वाद के अनुसार मैंने इसमें नमक डाल दिया है और ये एक पिंच हींग मैं इसमें डाल देती हूँ। और ये मैंने हाफ स्पून लगभग जीरा लिया है वो मैं इसमें डाल देती हूँ और इन सब चीज़ों को मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। इसके बाद इसमें मैं अब पानी डालूँगी। तो यहाँ पे मैं पहले एक कप पानी और दो कप पानी डाल रही हूँ। इसके बाद मैं इसे मिक्स करूँगी। मुझे नीड लगेगी मैं और पानी डालूँगी। तो दो कप पानी डालने के बाद अभी ये कम ही रहता है, लेकिन एक बार मैं मिक्स कर लेती हूँ ताकि इसमें हमारे लम्स ना रहे, लम्स ना पड़े। फिर मैं इसमें बाकी का पानी डालूँगी। हमें इसका बिल्कुल पतला बैटर बना के तैयार करना होता है क्योंकि हम बिल्कुल पतले पतले क्रिस्पी dosa बना के तैयार करेंगे। ये मैंने एक कप पानी और डाल दिया। इसके बाद और मिक्स कर लेती हूँ। ये dosa बहुत ही ज़्यादा जालीदार बनके तैयार होता है और एकदम लाइट वेटेड dosa रहता है ये। तो आप कभी भी किसी को खिला सकते हैं, बिल्कुल भी नुकसान नहीं करेगा। बहुत कम ऑयल में तैयार होकर आता है ये। अभी भी ये थोड़ा गाढ़ा है, हमें बहुत पतला मिश्रण चाहिए होता है, तो इसमें मैं अभी एक कप पानी और डाल दे रही हूँ। तो अभी तक मैंने ये चार कप पानी इसमें डाल दिए, इसे मिक्स किया। ये देखिए इतना पतला बैटर हमें इसका तैयार करना होता है। अभी थोड़ा सा पानी और मैंने डाल दिया, ये आधा कप पानी और डाल दिया। मतलब हमें चार से पाँच कप पानी लग गए हैं एक कप सूजी एक कप चावल के आटे में। और इतना पतला मेरा ये बैटर बिल्कुल तैयार होके आ गया है। इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं रहे हैं, परफेक्ट बैटर तैयार है। तो इसको बस मैं ज़्यादा देर के लिए नहीं, पाँच मिनट के लिए साइड से सेट करने के लिए रख देती हूँ ताकि सूजी वगैरह हमारी सेट हो जाए। इसमें पाँच मिनट बाद मेरा देखूंगी कि ये पाँच से दस मिनट बाद ही कि ये जो सूजी है बिल्कुल अच्छे से सेट हो चुकी है एकदम। देखिए आप, जैसे कि आप एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अगर आपको लगे कि ये ज़्यादा गाढ़ा बैटर हो गया है तो इसमें आप पानी दोबारा डाल सकते हैं, लेकिन मेरा बैटर परफेक्ट है, मुझे पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे मैंने एक तवे को गैस पे गर्म करने के लिए रख दिया। फ्लैट तवा लिया है मैंने ताकि हमारे डोसे एकदम गोल गोल बड़े बड़े बनकर आएँ। इसे मैंने थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर लिया। जब ये थोड़ा गर्म हो जाए, लाइट गर्म ही रखना है क्योंकि वरना जैसे ही हम डालेंगे सो सिक जाएगा, हमें फैलाने का मौका भी नहीं लगेगा।
हम स्पून से मिश्रण को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसको तवे पे डाल देंगे। चारों तरफ तवे पे मैं डाल देती हूँ फैला फैला के, क्योंकि ये बहुत पतला बैटर है तो ये बहुत जल्दी इधर उधर फैल जाता है। तो इस तरीके से मैं पूरे बैटर को चारों तरफ हल्का हल्का फैला के डाल देती हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो का बेस्ट पार्ट क्या लगा। ये देखिए मैं तवे को भी थोड़ा राउंड करते हुए, ताकि हमारा सारा मिश्रण एक जैसा, मतलब एक लेयर की तरह चारों तरफ फैल जाए। अब मैं इसको मीडियम सिम गैस पे सिकने देती हूँ और थोड़ा थोड़ा ऑयल मैं साइड से लगा देती हूँ। ये मैंने थोड़ा थोड़ा ऑयल अभी साइड से लगा दिया है, जैसे कि आप देख सकते हैं। इसके बाद भी मैं इसको अभी थोड़ा सिकने देती हूँ और थोड़ा सा ऑयल मैं इसको ऊपर से लगा दूँगी। उसके बाद जैसे ही हमारा ये ऑयल चारों तरफ अच्छे से लग गया है, जैसे कि थोड़ा थोड़ा ऑयल करके मैंने लगा दिया है, तो अब मैं इसे, जैसे आप देखेंगे साइड से बिल्कुल कलर चेंज हो गया है इसका, साइड से बीच से, तो उसके बाद ही मेरे को पलटना होता है, उससे पहले नहीं पलटना होता, वरना ये टूट सकता है। बिल्कुल आपका कलर चेंज हो जाएगा ऊपर से, तभी उसको पलटें। और थोड़ा सा पलट के दूसरी साइड से भी मैं इसको सेक लेती हूँ। ये देखिए मेरा दूसरी साइड से भी थोड़ा थोड़ा सिक गया है, हल्का हल्का ही सेकना होता है। अब बाकी हमारा ये बिल्कुल dosa जो है, rawa dosa बिल्कुल सिक कर तैयार है। तो अब इसको मैं फोल्ड करती हूँ और फिर इसको प्लेट में मैं निकाल लेती हूँ। इसको आप सांभर के साथ, सॉट के साथ, चटनी के साथ, गोले की चटनी के साथ, किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। इसी तरीके से मैं बाकी के डोसे तैयार करूँगी। अभी तो मैंने स्पून से डाला था, अब मैं आपको हाथ से भी गिर के बताऊँगी कि आप इसे हाथ से भी डाल सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से बस हल्का हल्का बैटर आप डालते जाइए और ये चारों तरफ फैलाते जाइए। इस तरीके से भी आप डाल सकते हैं, जैसे भी आपको अच्छा लगे वैसे आप डाल सकते हैं। दोनों ही तरीके होते हैं हमारा इस डोसे को बनाने के। और इसको भी अब मैं सिकने देती हूँ। कम ऑयल में ही हम सेकते हैं, मीडियम सिम गैस पे, और जब एक तरफ से बिल्कुल अच्छे से सिक जाए, इसका कलर चेंज हो जाए दूसरी तरफ से, तभी उसको हमें पलटना होता है। हल्का हल्का ऑयल से ग्रीस कर लेती हूँ ऊपर। मुझे तो उम्मीद है कि आपको ये Recipe पसंद आई होगी। कैसी लगी मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। ये बिल्कुल हमने अच्छे से सेक लिया है, जैसे आपने देखा इसको भी मैं एकदम सेक लिया है, चेंज हो गया है कलर। पलट देती हूँ दोनों तरफ से सेक के। अब मैं इसको भी प्लेट में निकालूंगी और इस तरीके से मेरा rawa dosa जो है वो बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है। इनको अब मैं सर्व करूँगी। उम्मीद है Recipe acchi लगी होगी। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो फेसबुक के पेज को भी कर दीजिएगा लाइक। तो अब मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए बाय बाय।